नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में एक सप्ताह और बढ़ सकता है लॉकडाउन। राज्य में लागू लॉकडाउन को एक हफ्ते के लिए बढ़ाया जा सकता है। मुख्यमंत्री hemant soren को सभी मंत्रियों ने लॉकडाउन से कोरोना संक्रमण पर काफी हद तक नियंत्रण में आने की बात कहते हुए इसे कम से कम एक हफ्ते तक और बढ़ाने का सुझाव दिया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य में लॉकडाउन को लेकर मंत्रियों की राय और संक्रमण के मौजूदा हालात का मूल्यांकन कर जल्द निर्णय लिया जाएगा। बता दें, कैबिनेट मंत्रियों ने अपने सुझाव मुख्यमंत्री के अध्यक्षता में ऑनलाइन माध्यम से सोमवार को आयोजित बैठक के दौरान दिए। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य के सभी जिला तथा प्रमंडल अस्पतालों को ऑक्सीजन की सुविधा उपलब्ध कराने का निर्णय राज्य सरकार ने लिया है। यास साइक्लोन को लेकर झारखंड में हाई अलर्ट। झारखंड के आपदा प्रबंधन मंत्री बन्ना गुप्ता ने चक्रवाती तूफान यास के मद्देनजर गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के प्रधान सचिव को दिशा निर्देश जारी किया है। उन्होंने अपने पत्र के माध्यम से निर्देश दिया है कि इस तूफान का विशेष प्रभाव 26 मई से 28 मई तक पूर्वी सिंहभूम जिला सहित पूरे राज्य में रहने की आशंका है। इसको देखते हुए विशेष सतर्कता बरतने की आवश्यकता है। उन्होंने कहा कि इस तूफान की आशंका को देखते हुए संबंधित जिला के उपायुक्तों को अलर्ट किया जाए कि वे अपने अपने जिलों में विद्युत आपूर्ति, पेयजल आपूर्ति, राशन आदि की व्यवस्था सुनिश्चित करें ताकि जान माल का नुकसान न होने पाए। मुख्यमंत्री ने किया डोर टू डोर सर्वे से कोविड नाइन्टीन जांच अभियान का ऑनलाइन शुभारंभ। मुख्यमंत्री hemant soren ने पायलट प्रोजेक्ट के तहत चिन्हित जिले में डोर टू डोर सर्वे एवं रैपिड एंटीजन किट के माध्यम से कोविड नाइन्टीन जांच अभियान का ऑनलाइन शुभारंभ किया। यह अभियान मंगलवार 25 मई से आगामी 5 जून तक जारी रहेगा। बता दें, इस क्रम में जरीडीह प्रखंड अंतर्गत खुटरी पंचायत में आयोजित कार्यक्रम में वीडियो संवाद के माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री ने अभियान की तैयारी की जानकारी उपायुक्त राजेश सिंह से ली। साथ ही गठित सर्वे एवं जांच टीम का नेतृत्व कर रही सेविका अनीता देवी, सहायिका मीना देवी एवं सीएचओ प्रियंका मुर्मू से ऑनलाइन संवाद किया। उन्होंने सभी को शुभकामना देते हुए अभियान को सफल बनाने और इसके लिए उद्देश्य को पूरा करने को कहा। चक्रवाती तूफान यास को लेकर सभी उपायुक्तों को निर्देश जारी। राज्य सरकार ने चक्रवाती तूफान यास को लेकर जिला प्रशासन व सभी अस्पतालों को अलर्ट कर दिया है। बता दें, सभी उपायुक्तों को इस दौरान कोविड अस्पतालों में निर्बाध बिजली व ऑक्सीजन की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक कार्रवाई करने के निर्देश दिए गए हैं। बता दें, राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान झारखंड के निदेशक रविशंकर शुक्ला ने सभी उपायुक्तों से कहा है कि भारत मौसम विज्ञान विभाग ने झारखंड में चक्रवाती तूफान यास के संबंध में 26 से 28 मई तक तेज हवाओं के साथ भारी बारिश की चेतावनी दी है।
गलत जानकारी देकर ई पास बनवाने वाले छह लोगों पर एफआईआर। रांची के कोतवाली थाने में मोटरयान निरीक्षक मुकेश कुमार के बयान पर छह आईपी एड्रेस के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज की गई है। यह प्राथमिकी गलत जानकारी देकर ई पास बनवाने के मामले में दर्ज की गई। बताया गया है कि असामाजिक तत्वों ने ई पास का मजाक बनाया और गलत जानकारी देकर ई पास बनाया। इस मामले में आपदा प्रबंधन कानून व साइबर अपराध की धाराओं में प्राथमिकी दर्ज की गई है। ढेंकी चावल मड़ुआ आटा की सरकार कराएगी होम डिलीवरी। झारखंड सरकार ढेंकी चावल और मड़ुआ आटा जैसे घरों में निर्मित उत्पादों की होम डिलीवरी कराएगी। बता दें, ऑनलाइन ऑर्डर के जरिए प्रदेश के उन्नीस जिलों में इनकी आपूर्ति की जाएगी। इसमें सखी मंडल की ओर से तैयार किए गए गेहूं का आटा, शुद्ध सरसों का तेल, हल्दी, धनिया, मिर्चा मसाले, कालमेघ, लेमन ग्रास, लोबिया प्लास साबुन, डिटर्जेंट, फिनाइल और अरहर दाल जैसे कई उत्पाद भी होंगे। इसके संचालन के लिए ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम मंगलवार को हेहल में पलास मोबाइल ऐप का भी आरंभ करेंगे। गर्मी छुट्टी अवधि का मिलेगा मिड डे मील का राशन। राज्य के प्रारंभिक स्कूलों में पढ़ रहे छात्र छात्राओं को गर्मी की छुट्टी अवधि का भी मिड डे मील का चावल, कुकिंग कास्ट की राशि के समान व अंडा दिए जाएंगे। इसके लिए राज्य सरकार ने प्रस्ताव तैयार किया है और केंद्र से अपील करने जा रही है। बता दें, राज्य सरकार ने केंद्र से पिछले साल की तरह इस साल भी गर्मी की छुट्टी अवधि का राशन छात्र छात्राओं को उपलब्ध कराने के लिए अनुमति मांगी है। किसानों के समर्थन में आपने दिया धरना। आम आदमी पार्टी झारखंड की ओर से किसानों के समर्थन में एक दिवसीय वर्चुअल धरना सोमवार को दिया गया। राज्य के किसानों को पूर्ण अनुदान में खाद बीज मुहैया करवाने के संबंध में धरना के बाद राज्यपाल को ईमेल के माध्यम से पत्र भेजा। बता दें, आम आदमी पार्टी झारखंड किसान मोर्चा प्रभारी दीप नारायण सिंह ने कहा कि राज्य के किसान हताश और निराश हैं। दो वर्षों से कोरोना से जूझ रहे राज्य के किसानों की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है। लॉकडाउन की अवधि में सबसे ज़्यादा नुकसान किसानों को हुआ है। नवजातों को निमोनिया से बचाने को चलेगा टीकाकरण अभियान। नवजात को निमोनिया से बचाने के लिए राज्य में टीकाकरण अभियान चलाया जाएगा। बता दें, स्वास्थ्य विभाग में आईईसी के वरीय प्रभारी सिद्धार्थ त्रिपाठी ने बताया कि यह अभियान जून के प्रथम सप्ताह से शुरू होगा। इसके लिए भारत सरकार से सतहत्तर हज़ार दो सौ टीका राज्य सरकार को प्राप्त हो गया है। बता दें, सभी जिलों के जिला कार्यक्रम प्रबंधक एवं कोविड ड्यूटी से बाहर की एएनएम को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। सभी जिलों में इसकी तैयारी लगभग पूरी होने को है। झारखंड में तेरह सौ चौरानवे नए केस मिले हैं। झारखंड में तैंतीस मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या अड़तालीस सौ इकहत्तर है। वहीं झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या सत्रह हज़ार पाँच सौ उनहत्तर है। भारत में एक लाख पंचानवे हज़ार छः सौ पचासी नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या तीन लाख सात हज़ार दो सौ उनचास है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या पच्चीस लाख इक्यासी हज़ार सात सौ इकतालीस है। भारत में तीन लाख छब्बीस हज़ार छः सौ इकहत्तर मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में भी बत्तीस सौ इक्यानवे मरीज स्वस्थ हुए हैं।
झारखंड में तेरह सौ चौरानवे नए केस मिले हैं, जो बोकारो से अंठावन, चतरा उनतीस, देवघर पैंसठ, धनबाद एक सौ तीन, दुमका बाईस, पूर्वी सिंहभूम दो सौ अंठावन, गढ़वा उनचास, गिरिडीह बासठ, गोड्डा बाईस, गुमला चौवालीस, हजारीबाग एक सौ सात, जामताड़ा आठ, खूंटी आठ, कोडरमा चौंतीस, लातेहार बारह, लोहरदगा चौवालीस, पाकुड़ चार, पलामू बासठ, रामगढ़ सोलह, रांची एक सौ निन्यानवे, साहिबगंज पंद्रह, सरायकेला बत्तीस, सिमडेगा अड़तालीस, पश्चिमी सिंहभूम से तिरानवे मरीज मिले हैं। झारखंड में बत्तीस सौ इक्यानवे मरीज स्वस्थ हुए हैं, जो बोकारो से एक सौ तिरसठ, चतरा से जीरो, देवघर तीन सौ दस, धनबाद तीन सौ चौदह, दुमका तीस, पूर्वी सिंहभूम तीन सौ पचासी, गढ़वा एक सौ तेईस, गिरिडीह बयासी, गोड्डा पंद्रह, गुमला निन्यानवे, हजारीबाग दो सौ सोलह, जामताड़ा चौंसठ, खूंटी चौंसठ, कोडरमा अंठावन, लातेहार एक सौ नवासी, लोहरदगा अड़तीस, पाकुड़ सत्रह, पलामू संतानवे, रामगढ़ एक सौ दो, रांची छः सौ छब्बीस, साहिबगंज छत्तीस, सरायकेला उन्नीस, सिमडेगा एक सौ इक्कीस, पश्चिमी सिंहभूम से एक सौ तेईस मरीज स्वस्थ हुए हैं। अधिवक्ता लिपिक ने मुख्यमंत्री से आर्थिक मदद की गुहार लगाई। झारखंड हाई कोर्ट में कार्यरत लगभग 400 अधिवक्ता लिपिकों के सामने स्वयं के साथ परिवार का पेट भरने में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। बता दें, अधिवक्ता लिपिक संघ ने मुख्यमंत्री से आर्थिक मदद की गुहार लगाई है। इस बाबत संघ ने महाअधिवक्ता के माध्यम से मुख्यमंत्री को पत्र लिखा है। संघ के अध्यक्ष डीसी मंडल का कहना है कि अधिवक्ता लिपिक को कार्य करने के आधार पर उनको मेहनताना मिलता है। जब से लॉकडाउन की घोषणा की गई है, कमाई शून्य हो गई है। तूफान को लेकर झारखंड कृषि मंत्री ने किसानों को किया सतर्क। झारखंड के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने किसानों को सतर्क किया है। उन्होंने किसानों और आम लोगों को सतर्क रहने के साथ प्रशासन से भी सतर्कता बरतने का निर्देश दिया। मंत्री ने तालझारी थाना में थानेदार व जरमुंडी के प्रखंड विकास पदाधिकारी के साथ बैठक करने के बाद रविवार को गांव का भ्रमण कर लोगों को सतर्क रहने की सलाह दी। मंत्री ने कहा कि मौसम विभाग का मानना है कि तूफान की वजह से झारखंड में 25 से 28 मई तक मूसलाधार बारिश के आसार हैं। छात्रवृत्ति के लिए झारखंड के जिलों ने नहीं दी रिपोर्ट। राज्य के पहली से बारहवीं तक के सामान्य वर्ग के छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति दी जानी है। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इसकी राशि भी स्वीकृत कर दी है। इसके बावजूद किसी भी जिले से जिन छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति का लाभ मिलना है, उनका नाम अपलोड नहीं किया गया और न ही उनसे संबंधित लिस्ट स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग को दी गई। बता दें, झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद ने अप्रैल में ही सभी जिलों को 15 मई तक पोर्टल पर लाभान्वित होने वाले संबंधित छात्र छात्राओं के नाम अपलोड करने के साथ जिलावार छात्र छात्राओं की संख्या भेजने का निर्देश दिया था। 26 मई को काला दिवस मनाएंगे किसान मजदूर। दिल्ली में चल रहे किसान आंदोलन के छह माह पूरे होने एवं मोदी सरकार की कथित सात साल की विफलता पर किसान मजदूर संगठनों की ओर से राष्ट्रव्यापी किसान संगठनों एवं श्रमिक संगठनों द्वारा काला दिन मनाया जाएगा।
बता दें, भाकपा ने इसके समर्थन का फैसला लिया है। भाकपा के राज्य सचिव भुवनेश्वर मेहता ने कहा कि केंद्र की सरकार 26 मई को सात साल पूरे होने का जश्न मनाएगी और देश के 500 से अधिक किसान संगठनों की ओर से दिल्ली में चलाए जा रहे किसान विरोधी तीनों काला कानून के विरोध में आंदोलन के छह महीने पूरे होंगे। झारखंड के गांवों में आज से जांच अभियान, घर घर की होगी जांच। झारखंड सरकार कोरोना के संक्रमण कम करने के लिए अब गांवों पर फोकस कर रही है। इस कड़ी में गांवों में कोरोना जांच का विशेष अभियान मंगलवार से शुरू होगा, जो पाँच जून तक चलेगा। बता दें, इस दौरान एक लाख से अधिक स्वास्थ्य कार्यकर्ता घर घर जाकर लोगों की जांच करेंगे। लक्षण पाए जाने पर उनकी कोरोना जांच भी होगी। इस अभियान से पता चल पाएगा कि गाँव में कोरोना का संक्रमण कितना है। सीबीएसई बारहवीं बोर्ड परीक्षा 25 मई के बाद। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने सीबीएसई बारहवीं बोर्ड परीक्षा की तैयारी तेज कर दी है। बता दें, रिपोर्ट के मुताबिक इस साल परीक्षा दो चरणों में ली जा सकती है। 15 जुलाई से 26 अगस्त तक इस परीक्षा का आयोजन संभव है। हालांकि 25 मई तक सभी राज्यों से लिखित सुझाव मांगे गए हैं, जिसके आधार पर अंतिम निर्णय लिया जाएगा। इसके बाद बारहवीं की बोर्ड परीक्षा की नई डेट शीट जारी की जाएगी। सीबीएसई सूत्रों के मुताबिक बारहवीं बोर्ड परीक्षा 15 जुलाई से 26 अगस्त के बीच ली जा सकती है। इस बार एग्जाम पैटर्न में बड़ा बदलाव भी संभावित है। वैक्सीन की कमी को दूर करने का हो रहा प्रयास, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री ने कहा कि आप सभी के सुझावों पर ध्यान रखते हुए राज्य के सभी आंगनबाड़ी केंद्रों में मंगलवार से ही मेडिकल किट तथा आवश्यक दवाइयां पहुंचाने का कार्य किया जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि आप सभी की चिंता जायज है कि वैक्सीनेशन कार्य में तेजी आए। झारखंड को चार करोड़ वैक्सीन की जरूरत है, लेकिन अब तक 40 लाख वैक्सीन ही उपलब्ध हुई है। राज्य सरकार इस निमित्त लगातार केंद्र के साथ समन्वय स्थापित किया है तथा अपने स्तर से अधिक मात्रा में वैक्सीन उपलब्ध हो, इसके लिए प्रयासरत है। रांची में मोबाइल वैन से होगी तरबूज की बिक्री। रांची में सुविधा केंद्र और मोबाइल वैन के माध्यम से तरबूज की बिक्री होगी। उपायुक्त छवि रंजन ने तरबूज की बिक्री के लिए सुविधा केंद्र खोलने और मोबाइल वैन की व्यवस्था करने का निर्देश दिया है। सोमवार को हरमू डेली मार्केट दुकानदार संघ के साथ बैठक के बाद उपायुक्त ने यह निर्देश दिए। इस बैठक में जिला कृषि पदाधिकारी विकास कुमार, पंडरा बाजार समिति के सचिव अभिषेक आनंद मौजूद थे। धनबाद उपायुक्त उमाशंकर सिंह ने बंगाल की खाड़ी से उठने वाले चक्रवाती तूफान यास के संभावित खतरे को लेकर नगर निगम, झामाड़ा, बिजली विभाग, पेयजल आपूर्ति विभाग, सभी प्रखंड विकास पदाधिकारी को अलर्ट मोड में रहने का निर्देश वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से दिया। उपायुक्त ने कहा कि चक्रवाती तूफान के कारण काफी तेज आंधी के साथ साथ भारी बारिश होने की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। इसको ध्यान में रखते हुए जान माल की सुरक्षा के लिए हमें पूरी सतर्कता बरतनी है। सूचना तंत्र को मजबूत बनाकर टीम वर्क के साथ अपने कर्तव्य का निर्वाह करना है। धन्यवाद।